RD SHARMA SOLUTION है ये, क्लास 11th है, chapter 23 the straight lines, exercise है 23.18। अब ये जो एक्सरसाइज है इसमें एक इक्वेशन बहुत ज़्यादा यूज होने वाली है, उसको मैं बता देता हूँ। वो इक्वेशन ये है कि अगर आपके पास आपको इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइंस निकालनी है जो पास हो रही है x1 y1 से, ध्यान रखिएगा x1 y1 से पास हो रही है, ऐसी लाइन है जो x1 y1 से पास हो रही है और साथ में ये एंगल अल्फा बनाती हैं किसी एक लाइन से जो है y equals m x plus c. तो इसकी इक्वेशन क्या होगी, y minus Y one, इन लाइन की इक्वेशंस क्या होगी, दो लाइनें बनेंगी, equals m plus minus tan alpha by one minus plus, यहाँ प्लस माइनस हो तो यहाँ माइनस प्लस आएगा, m tan alpha और यहाँ आएगा x minus x one. ठीक है जी, ये ध्यान रखिएगा आप, ये सब यूज होगा इसमें। तो यहां पर क्या क्या दिया हुआ है इस सवाल में, ये सवाल मैं पढ़ देता हूं। सवाल है find the equation of the straight line passing through the origin. Origin यानी कि x1 y1 आपको दिया है 0 0, ये क्लियर हो गया। Making an angle of 45 degree, making angle of 45 degree with straight line, straight line दी हुई आपको root three x plus y equals eleven. तो अगर ये लाइन है इसकी, इसका स्लोप आपको लेना है, जो m आएगा ना यहाँ पर, ये इसका स्लोप है इसका, तो कर लें इसका स्लोप निकाल लेते हैं। Y बराबर हो जाएगा minus root three x plus eleven, m हो गया इसमें ये माइनस रूट थ्री, m मिल गया, एक्स वन वाई वन मिल गया, यहाँ पर इसके हिसाब से दिख रहा हूं मैं। अब आइए आप अल्फा पे। अल्फा ये है कि ऐसी लाइन निकालनी है, ऐसी लाइंस निकालनी है जो इस लाइन से, अगर मैं इसको एल वन मानूं, इस लाइन से अल्फा एंगल बना रही है, ये ये हो गई आपकी जो जीरो जीरो से पास हो रही है, ठीक है, ये लाइन हमारी एल वन हो गई। अब हमको ऐसी लाइन की इक्वेशंस निकालनी है जो पास तो जीरो जीरो से हो रही है और इससे एंगल जो बना रही है वो 45 डिग्री बना रही है। तो हमारे पास क्या हुआ, अल्फा ये वो एंगल होता है जो दोनों के बीच में बन रहा होता है, ये 45 डिग्री है हमारे पास, और यहाँ पर अल्फा भी चाहिए, अल्फा चाहिए, तो अब हमारे पास सीधा फॉर्मूला है। इसमें करना क्या है, एक बार आप ये प्लस लेंगे तो ये माइनस लेना पड़ेगा, यहाँ प्लस देखिए, यहाँ माइनस क्यों आया, यहाँ प्लस क्यों आया, मैं बताता हूँ अभी आपको, और अगली बार हम ये लेंगे, मैं करके दिखाता हूँ आपको। तो मैं इक्वेशन में रख रहा हूँ सबसे पहले, ठीक। तो कौन सी इक्वेशन हो गई, y माइनस वाई वन, यहाँ पर वाई वन क्या बताया मैंने जीरो, यहाँ पर कर दीजिए x माइनस एक्स वन, क्या था, एक्स वन है जीरो ये। अब m, m क्या है, मैंने आपको बताया था माइनस रूट थ्री, यहाँ पर m माइनस रूट थ्री, अब यहाँ प्लस रखेंगे और माइनस रखेंगे क्योंकि दो इक्वेशन बनेगी, तो मैं प्लस लेके चलूंगा, एक इक्वेशन प्लस वाली बनेगी, root three plus one, root three plus, यहाँ क्या आएगा टेन अल्फा, अल्फा क्या है फोर्टी फाइव डिग्री, तो टेन निकाल लीजिए इसका, टेन अल्फा कितना होता है, tan tan forty five degree, tan forty five degree कितना होगा वन, ठीक, वन रख दीजिए यहाँ पर प्लस वन।
अब क्या करेंगे, वन नीचे मैंने क्या बताया था आपको, वन माइनस प्लस, वन माइनस कर दीजिए और एम टेन अल्फा, एम कितना है माइनस रूट थ्री, टेन फोर्टी फाइव तो वन है ही, तो क्या बन गया नीचे, यहाँ y बराबर हो गया, ये हो गया x, ये हो गया वन माइनस रूट थ्री, ऊपर आ गया वन माइनस रूट थ्री यानी minus root three plus one by one minus of minus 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 plus हो गया तो one plus root three into x. ये इक्वेशन हो गई, ये पहली इक्वेशन हो गई। दूसरी इक्वेशन कैसे आएगी, आप यहां लेंगे माइनस, यहां लेंगे प्लस, तो क्या बनेगा y बराबर root three root three minus root three minus one divided by, ये क्या बना प्लस बनाया, तो हमने क्या किया, ये आ गया वन माइनस रूट थ्री। हम इसे क्या कहते हैं, नीचे वाले से नेगेटिव बाहर ले लेते हैं, तो नेगेटिव बाहर लेंगे तो ये हो जाएगा वन माइनस वही root three minus one, negative बाहर लिया है तो यहाँ से नेगेटिव बाहर ले लेते हैं, रूट थ्री प्लस वन, क्या बन गया root three plus one by root three minus one into x. ये दोनों इक्वेशन आ गई, देखिए बिल्कुल एग्जैक्ट सेम है ये और ये, यही से बताता हूँ यहाँ तक हम आ गए हैं। अब आप क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर नीचे, वन प्लस रूट थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर नीचे one minus root three one minus root three से, और इसमें क्या करेंगे ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे रूट थ्री प्लस वन और रूट थ्री प्लस वन से। इसको भी मैं करके दिखाता हूँ आपको। तो ये वाला मैं कर रहा हूँ ना, ये है root minus root three plus one by one plus root three, जहां भी है कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो वन माइनस रूट थ्री और वन माइनस रूट थ्री, तो क्या बना नीचे तो आपका a square minus b square यानी कि one square minus root three का स्क्वायर, तो वन माइनस थ्री। यहाँ क्या बनेगा, ये basically one minus root three ही है, देखिएगा ये वन माइनस रूट थ्री, ये भी तो वन माइनस रूट थ्री, उसका स्क्वायर ही तो हो गया, तो वन माइनस रूट थ्री का स्क्वायर हो गया, तो a square plus b square minus two root three, कितना बना four minus two root three by minus two. तो ये इसमें आप क्या करें कि इसको टू बाहर ले लीजिए, माइनस टू बाहर ले लीजिए बाहर, माइनस टू क्योंकि इससे कट जाएगा, माइनस टू बाहर लेंगे तो यहाँ क्या बनेगा माइनस टू और यहाँ पर आएगा प्लस रूट थ्री, नीचे से minus two minus two cancel, तो आपका आ गया एक तरीके से रूट थ्री माइनस टू, ये रूट थ्री माइनस टू देख रहे हैं आप, ये हो गया ओके। अब ये वाला देखिएगा इस वाले को, इसमें हम क्या करेंगे root three plus one by root three minus one, ऊपर नीचे root three plus one root three plus one, वही करेंगे रूट थ्री प्लस वन का whole square, a square plus b square plus two root three by ये रूट थ्री का स्क्वायर थ्री और ये one, three minus one two हो गया, हो गया four plus two root three by two, two बाहर ले लीजिएगा, काट दीजिए, तो रूट ये हो गया टू प्लस रूट थ्री, यहाँ पर टू प्लस रूट थ्री आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से ये होगा।
अरे इक्वेशन बन गई ना, यहाँ पर एक इक्वेशन बनी y इक्वल्स रूट थ्री, ये ये जो निकाला ना हमने y equal to root three minus two x, और अब दूसरा है y equal to root three plus two x, ऐसे बनेगी ये, फाइनल इक्वेशन भी निकालनी पड़ेगी। तो अब ये क्लियर हो गया ना कैसे करना है। हम्म, find the equation of the straight line which pass through the origin, इसमें भी ऐसी ही है, x one y one zero zero which passes through the origin and are inclined at angle of 75 degree with the straight line x plus y plus root 3 y minus x equals a। तो पहले तो 45 डिग्री आपको मिल गया, तो यानी कि अल्फा 45 डिग्री है, 75 डिग्री है, तो टेन अल्फा निकालना होगा। तो टेन आपको निकालना है 75 डिग्री। अब कैसे निकालेंगे इसको, इसको ऐसे करिए आप, टेन सेवेंटी फाइव डिग्री निकालने के लिए आपको तरीका पता होना चाहिए, मैं आपको बता देता हूं। टेन थर्टी प्लस 45 डिग्री, या आप इसको करिए लीजिए tan forty five plus thirty degree, ऐसे निकालना है। तो टेन ए प्लस बी कितना होता है, tan A plus tan B by one minus tan A tan B, ठीक है। तो इसमें वन रखिए, वन बाय रूट थ्री रखिए, ये आ जाएगा। ये मैं मान के चलता हूं कि ये आपका, ये आपको मिल जाएगा। यहाँ पर सोल्यूशन भी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कोई। यहाँ पर अब ये हो गया, हमको टेन अल्फा मिल गया, ये रखेंगे, यानी कि टेन अल्फा मैं बताता हूँ कि ये जो इक्वेशन आने वाली है ये क्या बनेगी। लेकिन पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये ये जो इक्वेशन दी है वो दी है x plus y plus root three y minus x बराबर ए, इससे हमें m निकालना है। तो y y को जोड़ जमा कर लीजिए, x x को जमा कर लीजिए, y को लेफ्ट में रखिए, x वाले को राइट में ले जाइए, जो x के सामने है वही आपका m हो जाएगा। तो इसको खोलते हैं, x plus y plus root three y minus root three x बराबर a। तो y y को जमा कर लीजिए, y हो जाएगा तो वन प्लस रूट थ्री, और x को पहले इधर ले जा लीजिए, x क्या बना, x बना आपका, इधर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा root three x minus x, तो x बाहर लीजिए रूट थ्री माइनस वन, ठीक, प्लस ए। अब ऊपर नीचे मतलब दोनों साइड आपको इसका ये तो हटाना पड़ेगा, तो y बराबर हो जाएगा root three minus one by root three plus one into x plus a by root three plus one. ये हो गया m, तो m ये हो गया। ओके, अल्फा मैंने आपको बताया था, टेन अल्फा निकालने का तरीका भी बता दिया मैंने आपको कैसे निकालना है। हम्म, tan forty five degree, tan seventy five degree की आप वैल्यू डायरेक्ट निकाल लेंगे। जो मैं आपको बता देता हूं कि वो टू प्लस रूट थ्री आने वाली है, इसको निकालेंगे टू प्लस रूट थ्री आएगी। और फिर उसके बाद आप क्या करेंगे, जो मैंने इक्वेशन बताई उसमें रख देंगे, तो y माइनस वाई वन की जगह जीरो x minus zero और यहाँ पर क्या आने वाला है, ये m है, m। अब ये इसको इतना बड़ा लिखने लिखेंगे तो थोड़ी थोड़ा सा इसमें तकलीफ आएगी, उसको सॉल्व कर लेते हैं। तो आप क्या करिए, ऊपर नीचे ये root three minus one by root three plus one है, अभी अभी हमने ये सवाल किया है इसी तरीके का, लेकिन मैं एक बार और कर देता हूँ। ऊपर नीचे root three minus one root three minus one से मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो ऊपर तो रूट थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर हो जाएगा, रूट थ्री का होल स्क्वायर हो गया थ्री, वन का वन और माइनस टू रूट थ्री, और ये रूट थ्री होल स्क्वायर और वन स्क्वायर, तो थ्री माइनस वन यानी कि टू, तो जाएगा four plus two root three by two, two common ले लीजिए, यहाँ से टू चला जाएगा, यहाँ वन बचेगा, तो टू प्लस रूट थ्री ये हो गया two two minus root three, minus है ना यहाँ पे, तो टू माइनस रूट थ्री क्या आ गया, ये आपका आ गया एम, जिसको मैं कह रहा हूँ two minus root three. M की जगह ये रखेंगे तो हम क्या बना रहे थे, ये y माइनस जीरो, एम यहाँ रखेंगे टू माइनस रूट थ्री, एक बार प्लस लेंगे एक बार माइनस लेंगे, तो मैं दोनों को एक साथ लिख दे रहा हूँ। टेन फोर्टी फाइव की डिग्री, टेन सेवेंटी फाइव जो है, टेन फोर्टी फाइव और टेन थर्टी, यहाँ पर आप वन रखेंगे, यहाँ वन बाई रूट थ्री रखेंगे, तो इस तरीके से क्या बनता है आपका बनेगा। मैं डायरेक्ट वैल्यू लिख रहा हूँ, ये हम बहुत बार कर चुके हैं इसलिए डायरेक्ट लिख देता हूँ, टू प्लस रूट थ्री, और यहाँ पर क्या आएगा वन माइनस ये two minus root three by into two plus root three. इसको जरा सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ सोल्यूशन में दिखा देता हूँ आपको, ये सोल्यूशन होगा इसका आपका फाइनली जो आएगा y equal to minus root three x आएगा। एक बार ये आया है, एक बार ये आया है, जब आपने इसको प्लस लिया ना, जब हम जब यहाँ प्लस लेंगे, जब यहाँ प्लस लेंगे तो यहाँ माइनस लेंगे, जब यहाँ माइनस लेंगे तो यहाँ प्लस लेंगे, तो एक बार यहाँ पर प्लस लिया है, यहाँ माइनस लिया है, यहाँ पर माइनस लिया है, यहाँ प्लस लिया है, देख लीजिए। और एक बार आपकी इक्वेशन आएगी y इक्वल्स ये, क्योंकि four by one minus one zero हो जाएगा, तो सीधा x बराबर जीरो, क्योंकि जीरो यहाँ मल्टीप्लाई करिएगा आप इधर पे, तो x बराबर जीरो हो गया, और y minus root three x यानी कि root three x plus y equal zero. ये है question number three. Find the equations of the straight line passing through two comma minus one making an angle of, ये हो गया 45 degree with the line, with the line this six x plus five y minus eight. बिल्कुल सेम क्वेश्चन है ये, तो इसमें बड़ी बड़ी जो चीजें आई हैं, जो मेन मेन चीजें वो बता देता हूं आपको। Find the equation of the straight line passing through two minus one, तो एक्स वन वाई वन इसमें है आपका टू और माइनस वन। फिर आपका making an angle of 45 degree, तो 45 डिग्री का मतलब ये हो गया अल्फा आपका 45 डिग्री है, तो टेन अल्फा निकालिए सीधा, टेन अल्फा हो गया आपका वन, ठीक, टेन अल्फा निकालना है बेसिकली, ये एम टू कह लीजिए इसको। ये हो गया एक चीज ये हो गई, दूसरी चीज ये हो गई, तीसरी चीज बोलते हैं ये कि making an angle this with line this, तो six x plus five y minus eight बराबर जीरो है, तो फाइव वाई हो जाएगा आपका, दोनों को ले आइए, minus six x plus eight, और फाइव से डिवाइड कर लीजिए तो वाई बराबर minus six five x plus eight by five. ये आपका हो गया माइनस सिक्स बाई फाइव हो गया इसका एम, यानी ये, ये एम की जगह रखेंगे हम, एम हो गया माइनस सिक्स बाई फाइव। सारी चीज मिल गई, सीधा फॉर्मूले में रख देंगे, मैं दिखा देता हूँ आपको, बिल्कुल सेम सवाल है। तो y minus y one x minus x one, इसमें क्या करेंगे, एक्स वन वाई वन आपके पास है, ये हो गया वाई वन, ये हो गया एक्स वन। ये मैंने बताया था आपको माइनस सिक्स बाई फाइव क्या हो गया ये एम, अभी अभी हमने निकाला minus six by five, minus six by five आप यहाँ रखिए इधर पे, टेन फोर्टी फाइव डिग्री वन है, यहाँ पर आप नीचे one plus this, this into this, एक बार प्लस लीजिए या माइनस लीजिए, यहाँ प्लस इसलिए दिख रहा है केवल आपको क्योंकि ये माइनस सिक्स बाई फाइव है, माइनस सिक्स बाई फाइव और टेन टेन फोर्टी फाइव के वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। एक बार यहाँ माइनस लीजिए, यहाँ प्लस लीजिए, अब ये प्लस माइनस क्यों हो गया क्योंकि ये माइनस सिक्स बाई फाइव है। इसको सॉल्व करिए, ये इक्वेशन आएगी, इसको सॉल्व करिए, ये इक्वेशन आएगी। सवाल संख्या है ये चार। Find the equation of the straight line which passes through point H and K and are inclined at an angle tan inverse m to the straight line y equals mx plus c. तो आपको x1 y1 दिया है h और k, पहली चीज ये इक्वेशन दी है y equals mx plus c, equation ये है, तो इसका मतलब m की जगह आपको m ही मिला हुआ है, m की जगह आपको m ही रखना है। tan आपको ये भी दिया हुआ है कि एंगल कितना है, अल्फा जो दिया हुआ tan इनवर्स m दिया हुआ है, यानी कि tan अल्फा कितना हो गया m। tan अल्फा की जगह भी आपको m रखना है, ध्यान रहेगा, tan अल्फा की जगह भी m रखना है। तो इसको हम करेंगे y माइनस वाई वन कितना हो गया ये k बराबर यहाँ x माइनस एक्स वन कितना हुआ h। अब यहाँ पर क्या आएगा m वन एम एम, मतलब ये m मैंने क्या बताया था m, m प्लस माइनस और दूसरा भी m ही है बाय वन प्लस ये है तो ये माइनस प्लस और यहाँ पर m into m, y minus k बराबर ये m, एक बार मैं प्लस ले रहा हूं, m प्लस m हो गया टू एम और यहाँ नीचे माइनस लेंगे तो one minus m square into x minus h. दूसरी बार हम लेंगे y माइनस के बराबर यहाँ x माइनस एच, अब हम लेंगे यहाँ पर माइनस, एम माइनस एम तो जीरो हो गया, तो ये तो जीरो हो गया, y बराबर k, तो ये इक्वेशन आ गई। इसमें क्या करेंगे, बस आपको करना कुछ नहीं, इधर उधर इसको ले जाइए और थोड़ा रीअरेंज कर दीजिए, यानी कि आप कर सकते हैं one y minus k into one minus m square, ये हो गया, equals to two m into x minus h, ये हो गया, ये एक दूसरी इक्वेशन आ गई आपकी।
सवाल संख्या है ये पांच। Find the equation of the straight line passing through the point 3 comma minus 2 and may incline at an, at 60 degree to the line root 3x plus y बराबर 1। एग्जैक्टली इसी तरीके का सवाल है। X1 y1 आपको दिया हुआ है इसमें 3 और माइनस टू, इसमें दिया है जो टेन अल्फा, बेसिकली अल्फा दिया हुआ है, तो टेन अल्फा निकालेंगे तो टेन सिक्सटी डिग्री निकालना है, तो टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू तो हम जानते ही हैं, ये होती है रूट थ्री हो गया टेन। मैंने आपको पहला सवाल बताया था ना, ten four ten seventy five जब निकाला था हमने, ten thirty plus forty five, उसमें टेन थर्टी को आपको वन बाय रूट थ्री रखना है, तो ऐसे सॉल्व हो गए। उसके बाद आपका ये इक्वेशन दी हुई है, इक्वेशन को भी थोड़ा तरतीब से लिख लेते हैं। Root three x plus y बराबर वन, रूट थ्री के इसी के ऊपर है, तो रूट थ्री एक्स बराबर माइनस वाई माइनस, ना ना वाई तो इधर रखना है, वाई बराबर minus root three x plus one, m कितना हो गया माइनस रूट थ्री। बस इस इक्वेशन में रख लीजिए, यहां पर आपको रखना है minus root three, tan alpha की जगह रखना है आपको रूट थ्री, ये होगा प्लस माइनस है तो ये माइनस प्लस हो जाएगा। वाई वन की जगह रखना है आपको माइनस टू, यानी कि वाई प्लस टू हो जाएगा ये, यहाँ देख रहे हैं आप, x minus x one three है तो यहाँ पर एक्स माइनस थ्री, यहाँ एक्स माइनस थ्री। यहाँ पर रखिए आप इसकी जगह minus root three minus root three, और यहाँ पर एक बार प्लस करिए, यहाँ माइनस करिए, यहाँ पर माइनस करिए प्लस करिए। अब ये प्लस क्यों हो गया क्योंकि टेन सिक्सटी होता है रूट थ्री और यहाँ पर आएगा one plus root three into minus root three, वो तो माइनस आएगा, यहाँ वन माइनस माइनस प्लस हो गया, root three into root three हो गया थ्री। ऐसे यहाँ पर होगा वन, क्योंकि यहाँ पर हमने ऊपर लिया नेगेटिव नीचे लिया पॉजिटिव, लेकिन नेगेटिव क्यों हो गया क्योंकि माइनस था, root three into root three फिर से थ्री हो गया, तो वन माइनस थ्री। तो सॉल्व करेंगे, एक बार ये इक्वेशन बनेगी, एक बार ये इक्वेशन बन जाएगी। ठीक, थोड़ा सा इसको रीअरेंज भी और कर सकते हो आप, ये वाला है ना, पहली इक्वेशन तो डायरेक्ट आ जाएगी क्योंकि यहाँ तो ये जीरो बन रहा है ना, ये तो जीरो हट जाएगा, वाई प्लस टू आएगा। दूसरी इक्वेशन जो है इसको थोड़ा सा रीअरेंज कर सकते हो चाहो तो आप, क्योंकि y plus two equals root three x minus three root three, तो ये रूट थ्री एक्स और वाई को साथ ले लीजिए, कॉन्स्टेंट पे ले आइए, थोड़ा सा रीअरेंज कर सकते हैं इसमें। सवाल संख्या है आपकी सात, find the equation of equation to the sides of ना, क्वेश्चन नंबर अभी हमने कौन सा किया था, पांच छह है साहब, ये छह है, छह, ठीक है। Find the equation of the straight line passing through the point 2, 3 and inclined at an angle of 45 degree to the line 3x plus y minus 5. Okay, इसमें x1 y1 है आपका 2 3, और टेन फोर्टी फाइव यानी अल्फा दिया हुआ है आपको, वो आ जाएगा वन, और three x plus y minus five बराबर जीरो, तो वाई बनेगा minus three x plus five बराबर, तो एम हो गया माइनस थ्री, तो एम यहाँ रखेंगे माइनस थ्री, टेन अल्फा की जगह रखेंगे आप वन, वाई वन की जगह रखेंगे आप थ्री, एक्स वन की जगह रखेंगे आप टू, एक बार प्लस लेंगे तो यहाँ पर माइनस लेना पड़ेगा, यहाँ प्लस लेंगे तो यहाँ माइनस लेंगे, और दूसरी इक्वेशन में यहाँ नेगेटिव लेंगे तो यहाँ आपको पॉजिटिव लेना पड़ेगा। ये सारी चीज आपके सामने है, एक इक्वेशन ये आएगी, एक इक्वेशन ये आ जाएगी, क्योंकि हम पांच छह क्वेश्चन एकदम इसी तरीके से, इसलिए मैंने इसको स्किप कर दिया। अब ये है सवाल, ये है सवाल क्वेश्चन नंबर सात। Find the equation to the sides of the isosceles right angle triangle, the equations of whose hypotenuse is this and opposite vertex is the point two two. सवाल समझिए पहले, देखें हमको पहले तो निकालना है equation of the sides of isosceles triangle, A B और ए सी, इनकी इक्वेशन निकालनी है। लेकिन हमारे पास सिचुएशन ये है कि ये दोनों लाइन टू टू से पास हो रही है, पहली चीज ये हो गई। और यहां पर क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल होता है, ये 90 डिग्री है तो ये 45 होगा, ये 45 डिग्री होगा, क्योंकि ये दोनों साइड इक्वल है ना, ये 45 डिग्री, ये 45 डिग्री। तो ये जो लाइनें हैं ये इस लाइन के साथ बना रही है 45 डिग्री एंगल, यानी कि आपको टेन अल्फा मिल गया, 45 डिग्री टेन फोर्टी फाइव मिल गया, और आपको ये लाइन की इक्वेशन भी मिल गई जिसके साथ ये 45 डिग्री बना रही है, यानी कि three x plus four y equals four, और three x plus four y equals four को हम लिखेंगे, फोर वाई यहाँ रखेंगे, थ्री एक्स को यहाँ ले जाएंगे, माइनस थ्री एक्स प्लस फोर, फिर फोर से डिवाइड कर देंगे, तो ये हो जाएगा y equals minus three by four x plus one. M आ गया, एम भी चाहिए था, माइनस थ्री बाय फोर हो गया, एम भी आ गया हमारा, और टेन अल्फा मैंने बता दिया, टेन अल्फा आपका टेन फोर्टी फाइव डिग्री यानी वन आएगा। और ये लाइन कहाँ से ये दोनों लाइनें कहाँ से पास हो रही है, टू टू से, तो एक्स वन वाई वन भी मिल गया, टू टू भी मिल गया। तो अब आप देखिए कैसी इक्वेशन बना दी, y minus y one, x minus x one, y one भी टू है, एक्स वन भी टू है। यहाँ पर स्लोप मैंने अभी अभी बताया आपको, ये इस लाइन की इक्वेशन, ये जो लाइन की इक्वेशन है ना, जो अपोजिट साइड है, वो three x plus four y equal four है, इसका एम निकाल लिया हमने माइनस थ्री बाय फोर। और मैंने आपको बताया था ये किसके, ये जो दोनों लाइनें हैं, दोनों लाइनें ए सी और ए बी किसके साथ एंगल बना रही है, फोर्टी फाइव डिग्री इस लाइन के साथ, तो एंगल भी हमारे पास टेन फोर्टी फाइव डिग्री वन भी हो, वन भी निकल आया, ठीक। तो यहाँ पर एक बार प्लस लीजिए, माइनस लीजिए, यहाँ पर माइनस लीजिए, प्लस प्लस लीजिए। ये आपको प्लस प्लस इसलिए दिख रहा है क्योंकि ये नेगेटिव है, यहाँ नेगेटिव इसलिए दिख रहा है क्योंकि नेगेटिव है और नेगेटिव के कारण ही आ गया। और उसके बाद इक्वेशन बनेगी x minus seven y plus twelve, seven x plus y minus sixteen. ये सोल्यूशन आपके सामने है, इसको करूंगा तो समय लग जाएगा। तो ये दोनों इक्वेशन बन जाएगी आपकी। इसमें जो सवाल है, the diagonal of a square lies along the line, एक लाइन दी हुई है, पहले मैं एक स्क्वायर बना देता हूं।
स्क्वायर के सारे साइड बराबर होते हैं। इसमें एक डायगोनल है eight x minus fifteen y के along and one vertex of the square is one comma two, एक वर्टेक्स इसका वन कॉमा टू है। Find the equations to the sides of the square passing through the vertex. तो अब सीधी सी बात है, हमको सारी चीजें जो हमें चाहिए वो मिली हुई है। कैसे? मान लीजिए ये ए है, ए जो पॉइंट है वो आपको दिया हुआ है वन कॉमा टू, ये दिया हुआ है आपको। इसके अलावा ये जो लाइन है इसकी इक्वेशन भी दी हुई है, क्या दी हुई है? Eight x minus fifteen y. अब इसके अलावा एक और चीज हमको चाहिए, ये जो एक जैसे ए बी सी डी ऐसे मान लीजिए, या ए बी सी डी इसको मान लीजिए, A B C D, A B C D ऐसे मान लीजिए, जैसे भी मान लीजिए आप ए बी और ए डी जो आपको इसमें दिख रही है वो दोनों लाइनें हैं जो इससे कितना एंगल बना रही है। ये एंगल कितना है, ये एंगल है आपको पता है 45 डिग्री है, क्योंकि स्क्वायर का हर एंगल 90 डिग्री होता है। अब ये साइड ये साइड के बराबर है तो ये भी 45 डिग्री होगा। इसका मतलब अल्फा आपको मिल गया 45 डिग्री, तो टेन अल्फा कितना हो गया 1, ये आपको मिल गया। इसके अलावा आपको एक्स वन वाई वन पता है, तो एक्स वन वाई वन आपको पता है, एक्स वन है वन, वाई वन है टू। इसके अलावा ये eight x minus fifteen y है, ये इस लाइन की इक्वेशन यहां से एम निकलेगा, तो eight x minus fifteen y बराबर जीरो, फिफ्टीन वाई बराबर एट एक्स और वाई हो गया एट बाय फिफ्टीन एक्स, तो एम कितना हो गया एट बाय फिफ्टीन, एम भी मिल गया आपको। बस फॉर्मूले में रखना है, एक बार प्लस एक बार माइनस। तो यहां पर आइए, y माइनस वाई वन, मैंने आपको क्या बताया था, वाई वन टू और एक्स वन है one, y minus y one, x minus x one, तो ये हो गया। इसके अलावा आप क्या लिखेंगे, m plus minus tan alpha, तो प्लस ले लेते हैं पहले। M कितना बताया मैंने आपको, आठ बटे पंद्रह, आठ बटे पंद्रह और टेन अल्फा हो गया वन। यहां पर लिखिए आठ बटे पंद्रह, आठ बटे पंद्रह, यहां पर लिखिए वन, यहां पर भी आठ बटे पंद्रह, यहां पर लिखिए वन, यहां प्लस यहां माइनस। अब यहां प्लस माइनस है तो यहां माइनस यहां प्लस, और इसको सॉल्व करेंगे तो ये दोनों इक्वेशन आ जाएगी। The equation of one side of equilateral triangle is this. Equation एक साइड इक्विलैटरल ट्रायंगल, इक्विलैटरल ट्रायंगल का मतलब होता है तीनों साइड बराबर हैं, तीनों साइड बराबर हैं। इक्वेशन दी हुई है आपको एक साइड की, and one vertex is two plus root three comma five. Prove that the second side is y plus two minus root three x equal six and the find the equation of the third side.
तो इसके लिए क्या करना होगा हमें, मान लीजिए कि आपका ये ट्रायंगल एबीसी है, ओके, और हम कहते हैं कि भाई ए जो वर्टेक्स है हमारा, इसको हम कहते हैं, ये ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया। ए वर्टेक्स को दिया गया है two plus root three comma five, ये हो गया आपका। इसके अलावा आप ध्यान रखें कि दो लाइनें इससे पास हो रही हैं और वो एक तीसरी लाइन से बराबर एंगल बना रही है। क्यों? क्योंकि ये भी 60 है, ये भी 60 है, ये भी 60 है। इक्विलेटरल ट्रायंगल में हर एंगल 60 डिग्री का होता है, ये भी 60, ये भी 60, तो ये 60 डिग्री है, यानी कि अल्फा आपको मिल गया, क्या लिखता हूं, अल्फा मिल गया आपको 60 डिग्री। तो टेन अल्फा कितना हो गया, साठ, टेन सिक्सटी कितना होता है, रूट थ्री होता है, तो टेन अल्फा मिल गया। अब आपको इस लाइन की इक्वेशन दी है, बीसी लाइन की इक्वेशन दी है, x माइनस वाई बराबर जीरो, वाई बराबर कितना हो जाएगा x, यानी कि m कितना हो गया वन, ये है ना वन, तो m आपके पास आ गया वन, ये हो गया। तो आपको टेन अल्फा मिल गया, m मिल गया। अब एक्स वन वाई वन की दरकार है, वो ये है, ये हो गया x one y one, x one y one, x one है टू प्लस रूट थ्री और वाई वन है आपका फाइव। आपके पास इक्वेशन है, निकालना है। देखिए y minus y one, x minus x one, y minus y one, x minus x one, यहाँ भी y minus y one, x minus x one. एक बार आप प्लस लीजिए, एक बार नीचे, यहाँ पर अगर प्लस लेंगे माइनस है, यहाँ एक बार माइनस या प्लस, मतलब प्लस और माइनस एक बार चलेगा और माइनस और प्लस एक बार चलेगा। M की जगह डालेंगे वन और यहाँ पर टेन अल्फा की जगह डालेंगे रूट थ्री, ये रूट थ्री डालेंगे यहाँ पे, ठीक है, रूट थ्री यहाँ, रूट थ्री यहाँ, रूट थ्री यहाँ, रूट थ्री यहाँ, और फिर इसको सॉल्व करेंगे। सोल्यूशन आपके सामने है, थोड़ा समय लग जाएगा अगर मैं इसको करूंगा तो, यहीं पे बता देता हूं आपको। ये फाइनल इक्वेशन आपकी ये, ये बनने वाली है, क्योंकि एक जो साइड है वो y plus two minus root three x equal six दिया हुआ है, तो वो हमारे पास एक इक्वेशन तो आ ही रही है, ये इक्वेशन सवाल में दी हुई है, ये, ये एक इक्वेशन ये हो गई, दूसरी इक्वेशन ये हो गई और तीसरी इक्वेशन ये बन रही है, तो तीसरी इक्वेशन आपको ये लिखनी है। सोल्यूशन आपके सामने है। संख्या दस, Find the equation of two straight lines through 1, 2 forming two sides of a square of which 4x plus 7y equal 12 is one diagonal. ये अभी अभी हमने ऐसा सवाल किया है, तो मैं आपको ये समझा देता हूँ क्या है इसमें। देखिएगा आप, यह ए बी सी डी करके एक आपका स्क्वायर है और इस स्क्वायर में ये वन कॉमा टू एक साइड है और ये डायगोनल है four x plus seven y equals twelve. जैसे मैंने बताया था, ए दो जो लाइंस या दो लाइन जो ए से पास हो रही हैं और वो एक ही एंगल बना रही हैं किसी तीसरी लाइन से, 45 डिग्री 45 डिग्री। तो इसमें क्या क्या हम लेते हैं, हमारे पास ये तो फॉर्मूला तो है ही, m y minus y one x minus x one, यहाँ पर m plus minus tan alpha और यहाँ पर one minus plus m tan alpha. ये फॉर्मूला ध्यान रखना है आपको। मैं वैल्यूज बता देता हूँ क्या क्या आएगी। पहले तो आप 45 डिग्री देख रहे हैं, ये एम है, ये आपका अल्फा है, तो 45 डिग्री हो गया, तो टेन अल्फा आपका आ गया वन।
ये आपको टेन अल्फा मिल गया। और उसके बाद इस लाइन का हम स्लोप निकालेंगे, ये आपके पास है four x plus seven y बराबर बारह, तो सेवन वाई हो जाएगा minus four x plus twelve और यहाँ पर y बनेगा minus four x by seven plus twelve by seven, यानी कि m आपका आ गया ये माइनस फोर बाय सेवन, ये भी वैल्यू मिल गई। टेन अल्फा हो गया, इसमें टेन अल्फा चाहिए था, m हो गया, एक्स वन वाई वन, ये आपका वन टू हो गया, तो एक्स वन हो गया, वाई वन हो गया, वन और टू। तो फॉर्मूला में सीधा रखिए यहाँ पर, यहाँ पर आपको m की जगह माइनस फोर बाय फाइव यहाँ पर वन रखना है और y minus two और x minus one. एक बार प्लस माइनस लेंगे, एक बार माइनस प्लस लेंगे। ये प्लस क्यों दिख रहा है क्योंकि यहाँ नेगेटिव है, ध्यान रखिएगा नेगेटिव है, और इसलिए ये नेगेटिव दिख रहा है क्योंकि यहाँ नेगेटिव है। और इसको सॉल्व करेंगे तो ये दोनों इक्वेशन आ जाएगी आपकी। क्वेश्चन नंबर 11 है, इसमें find the equation of two straight lines passing through 1, 2 making an angle of 60 degree with the line x plus y equal 0, find the area of the triangle formed by the three lines. अब इसमें जो सवाल संख्या हमारी थी 9, वही है ये क्वेश्चन, बिल्कुल सेम है, बस इसमें ये नहीं बताया गया है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा ट्रायंगल है। अब जब आपको बता दिया गया कि दो एंगल 60 डिग्री है, अगर आप कहें कि भाई एक ऐसा एक पॉइंट से, इस पॉइंट से 1, 2 से दो लाइनें जा रही हैं और तीसरी लाइन से वो 60 डिग्री 60 डिग्री बना रही है, तो एक ट्रायंगल में 60 डिग्री 60 डिग्री तीस, तीसरा कितना होगा 180 माइनस 60 60, 180 माइनस 120, यानी ये भी 60 होगा। तो सीधी सी बात है, ये तो इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ये तो हो गया। अब आपको इसका इन्होंने एक चीज और जोड़ दी है, एरिया निकालना है। तो एरिया जो ट्रायंगल का होता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल का, वो होता है root three by four into side square, side square है ना। तो साइड स्क्वायर, अब इस सवाल, इस सवाल में आपको साइड नहीं दिया हुआ है, तो पहले तो हम साइड निकालेंगे और उसके बाद मतलब लेंथ से निकालेंगे वो, और फिर उसके बाद हम ये वाली चीजें करेंगे। तो पहले मैं आपको पहले इक्वेशन बता देता हूं, इक्वेशन कैसे बनेगी ये तो खैर क्लियर हो गया, इतने सारे सवाल कर लिए हमने। तो इसमें एक्स वन वाई वन हो गया वन कॉमा टू, एम आपको टेन अल्फा दिख ही रहा है, तो टेन सिक्सटी यानी रूट थ्री आपका एम, ये टेन अल्फा हो गया। एम कितना होगा, आपको बताया गया ये लाइन की इक्वेशन कितनी हुई है, x plus y equal zero, तो इसको लिख सकते हैं y बराबर माइनस एक्स, ये माइनस वन प्लस जीरो कर दीजिए, तो m कितना हो गया माइनस वन, तो m minus one हो गया, टेन अल्फा आपका रूट थ्री हो गया और x one y one one two हो गया। तो यहाँ पर सीधा आप इक्वेशन में रखिए, आपको सारी वैल्यू पता चल गई है। मैं यहाँ पर फिर से प्लस माइनस है तो माइनस प्लस कर देता हूँ। आप देखेंगे इसमें मैं क्या कर रहा हूँ, सारी वैल्यूज लिख रहा हूँ। यहाँ पर हो गया, यहाँ की जगह माइनस वन, इसकी जगह रूट थ्री, ऐसे ही यहाँ पर माइनस वन रूट थ्री, एक बार प्लस माइनस लिखिए, एक बार माइनस प्लस लिखिए, दो इक्वेशन आएगी, ये दोनों इक्वेशन बन गई। अब ये जो दोनों इक्वेशन है, इन इक्वेशन को जैसे मैं इस इक्वेशन को बोलता हूं कि ये हमारी L1 है, ये हमारी L2 है, ये L1 हो गया, ये L2 हो गया। अब ये जो हमारी x प्लस वाई है और ये L1, इसका इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना है आपको। फिर इस L2 और इस x प्लस वाई का इंटरसेक्शन पॉइंट निकालना है। मैं आपको एक निकाल के दिखाता हूं और दूसरा मैं आपको यहाँ डायरेक्ट बता दूंगा, और उसके बाद इन दोनों का हम डिफरेंस लेंगे, यानी इन दोनों का डिस्टेंस लेंगे। तो मैं इन दोनों का सोल्यूशन कर देता हूं। देखिए एक लाइन है आपके x प्लस वाई बराबर जीरो, और एक लाइन क्या निकल के आई है, हमारी जो लाइन निकल के आई है वो निकल के आई है, मैं इसको पहले इजी कर दूंगा। तो एक इक्वेशन ले लेंगे y माइनस टू बराबर two minus root three into x minus one, ये आ गई है। तो आप क्या करिए, चलिए अब ये दो इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं। एक इक्वेशन हमारे पास x प्लस वाई बराबर जीरो, तो आप x को माइनस वाई या y को माइनस एक्स लिख, लिख सकते हैं। इसी तरीके से ये वाली इक्वेशन उठा रहा हूं मैं, इसमें y माइनस टू बराबर two minus root three into x minus one. अब हम क्या करते हैं, y की जगह हम माइनस एक्स या x की जगह माइनस माइनस वाई रख देते हैं। तो आप क्या करिए, यहाँ पर y की जगह आप रखिए माइनस एक्स, तो ये माइनस एक्स माइनस टू या x की जगह माइनस वाई रखिए, ज़्यादा बेहतर रहेगा। x की जगह माइनस वाई, तो ये यहाँ पर y माइनस टू बराबर two minus root three, x की x की जगह मैं माइनस वाई रख रहा हूँ। अब माइनस माइनस है तो पहले इस माइनस से हटा अपना निजात पाते हैं ताकि थोड़ा अच्छे से सॉल्व हो जाए। तो माइनस माइनस हटाइए, इसको उल्टा कर दीजिए बस सीधा, हो जाएगा रूट थ्री माइनस टू, अब बन जाएगा y प्लस वन, ठीक, y प्लस वन हो गया, ये y माइनस टू, अब मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको, y माइनस टू बराबर root three minus two into y और plus root three minus two. अब क्या करेंगे, टू को इधर ले जाइए, y वाले को इधर ले आइए, तो y ये वन तो है ही इसमें, मतलब कर देता हूं मैं, y minus root three minus two into y बराबर रूट थ्री माइनस टू, इसको यहाँ ले जाएंगे तो प्लस टू बन जाएगा, ये कैंसिल हो गया, ये बनेगा वन माइनस रूट थ्री और प्लस टू बराबर रूट थ्री, तो बनेगा y three minus root three बराबर रूट थ्री, तो y बन गया root three by three minus root three. ऊपर नीचे आप थ्री प्लस रूट थ्री और थ्री प्लस रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ऊपर बनेगा root three into three three root three और रूट थ्री रूट थ्री हो गया थ्री, नीचे होगा three square minus root three square यानी कि थ्री, नाइन माइनस थ्री यानी कि सिक्स, नीचे आया सिक्स। अब यहाँ से थ्री कॉमन ले लीजिए, रूट थ्री प्लस वन और नीचे सिक्स है, three two six, root three plus one आ गया। तो एक root three plus one by two, दूसरा माइनस में है, अगर ये y इतना आया तो x कितना होगा, माइनस वाई, तो ये हो गया y, तो x हो जाएगा इसका, बस माइनस लगा दीजिए सामने, minus root three plus one by two, ठीक है। तो x इतना आ गया, y कितना आ गया। इसी तरीके से आप इन दोनों को सॉल्व करेंगे, इस वाले को और x प्लस वाई बराबर जीरो को, तो ये इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है। एक बार ये, एक बार ये। अब ये दोनों इक्वेशन आ गई है, मतलब दोनों पॉइंट्स आ गए हैं, तो बेसिकली बी और सी आ गया है। तो आप क्या करेंगे, y two minus y one whole square plus x two minus x one whole square, ये फॉर्मूला लगा देंगे। इसमें आप ले लीजिए एक्स वन वाई वन और एक्स टू वाई टू, इसको तो साइड निकल आएगा, साइड रूट सिक्स निकल के आएगा। इसको करेंगे, साइड आएगा रूट सिक्स। अब मैंने आपको बताया था root three by four into side square, ये आपका एरिया होता है। रूट सिक्स का होल स्क्वायर कर दीजिए, root three by four into six, और ये निकल के आता है आपका रूट थ्री, रूट सिक्स का होल स्क्वायर हो गया सिक्स, थ्री सिक्स, तो टू, ये जगह टू, ये जगह थ्री, तो three root three by two, ये स्क्वायर यूनिट्स आपका एरिया आ जाएगा। अब ये है question number twelve. Two sides of isosceles triangle are given by the equation this and this, and its third side passes through the point one comma minus ten. Determine the equation of the third side. तो ये बिल्कुल बिल्कुल सीधा सवाल है। देखिए ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, तो ये एंगल और ये एंगल बराबर होगा, ये एंगल ये एंगल बराबर होगा। ये लाइन की इक्वेशन दी है, ये लाइन की इक्वेशन दी हुई है। अब आपको पहले तो ये पॉइंट चाहिए, ठीक, और ये जो बीसी लाइन है ये पास हो रही है वन कॉमा टेन से। ये जो थर्ड लाइन है बीसी, ये पास हो रही है वन कॉमा माइनस टेन से, और ये साइड और ये साइड आपको दिया हुआ है। आपको इक्वेशन निकालनी है इस थर्ड साइड की। इसका मतलब अगर आप इसका स्लोप निकाल लें, इसका स्लोप ही तो चाहिए, तो आपके पास आ जाएगा, क्योंकि पॉइंट किस पॉइंट से पास हो रहा है हमें पता चल गया। तो इसका हमें बेसिकली एम चाहिए। तो हमको ये पता है कि अगर हमारे पास ये पॉइंट आ जाए, इसका स्लोप एम है, और ये दोनों एंगल जो हैं ये हमको टेन अल्फा से मिल जाएंगे, टेन अल्फा से मिल जाएंगे, या ये कहें ये टेन अल्फा में हम रख देंगे, तब हमारा क्या होगा, अब हम आराम से निकाल सकते हैं। तो हमको ये किसी तरीके से हम क्या करेंगे, ये दोनों बराबर है, ठीक। अब एंगल निकालने का तरीका मैं बताता हूं आपको। देखिए ये साइड और ये साइड, मतलब ये दोनों साइड बराबर है, तो ये एंगल ये एंगल बराबर होगा, मतलब एंगल बी एंगल सी के बराबर है, ए बी और ए सी भी बराबर है। तो एंगल बी और एंगल सी बराबर है, तो टेन बी टेन सी के बराबर होगा। टेन कर लें, साइन कर लें, कॉस कर लें, जो भी आपका मतलब हो। तो टेन बी और टेन सी बराबर है। तो अगर आप देखें स्लोप ए बी का कितना है, यहां से स्लोप ए बी का निकालें इसका, तो मैं निकाल देता हूं, ए बी का स्लोप निकल के आएगा, मैं ये ले रहा हूं seven x minus y plus three बराबर जीरो, वाई बराबर सेवन एक्स प्लस थ्री, तो स्लोप इसका सेवन आ गया, स्लोप इसका सेवन हो गया ए बी का। इसी तरीके से आप ए सी का स्लोप निकाल लीजिए, तो x plus y minus three बराबर जीरो और y हो जाएगा आपका माइनस एक्स प्लस थ्री, तो माइनस वन इसका हो गया स्लोप, ठीक है जी। इसका स्लोप हो गया आपका प्लस सेवन, इसका स्लोप हो गया माइनस वन। तो आप मान के चलिए कि ये जो स्लोप है इस बी का, बीसी का हम एम मान के चलते हैं। तो आप इसका स्लोप, मैंने जैसे बताया कि स्लोप ए बी और ए सी, ए बी और ए सी का स्लोप बराबर है, उसका कारण क्या है, उसका उसका मॉड लेंगे। उसका कारण ये है कि आपको सवाल में दिया हुआ है कि two sides of isosceles triangle are given by this and this and third passes the determine the equation of the third side. कहने का मतलब ये है कि अगर हम ये कहें कि ये दोनों साइड इनकी स्लोप कैसे बराबर होगी, मॉड करना पड़ेगा, क्योंकि ये एंगल और ये एंगल, ये एंगल और ये एंगल बराबर है, तो ये एंगल कितना होगा, ये मान लीजिए थीटा है, तो ये कितना होगा 180 माइनस थीटा। तो आप क्या करेंगे, मॉड लेना पड़ेगा, क्योंकि यह 180, एक तो थीटा है, एक 180 माइनस थीटा है। तो आप क्या करेंगे, इसका इससे एंगल निकालिए, इसका एंगल तो निकाल लेंगे ना। अगर आपके पास इसका m1 है, इसका m है, और मान लीजिए इसका m है 7, तो कैसे निकालते हैं एंगल, कैसे निकालते हैं, tan थीटा निकालते हैं m1 minus m two by one plus m one m two. अब इसमें m1 कह दीजिए 7 को, या m1 m को कह दीजिए, m2 7 को, 7 को कह दीजिए, तो m और 7 लगाना है आपको यहाँ पे। तो आप देखिएगा ये जो स्लोप है m minus seven by one plus seven m, इसी फॉर्मूले से लग, लगा दिया मैंने। अब इसका स्लोप देखिए, मतलब इसका इन दोनों के बीच में एंगल देखिए, इसका स्लोप तो मैंने माइनस वन बताया और इसका स्लोप हमने एन माना है, एम माना है, तो कितना हो जाएगा, बिल्कुल m one minus m two by one plus m one m two ये लेंगे, ठीक। तो ये जो दोनों चीजें हैं, अब आप देखिए ये m plus one by one minus m भी हो सकता है और m plus one by m minus one भी हो सकता है, लेकिन इसकी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, आप केवल ये m और माइनस वन लीजिए, यानी कि मैं m को मान रहा हूं m और इसको मान रहा हूं माइनस वन, तो ये हो जाएगा minus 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 one plus one हो गया, और one minus m into minus one, यानी कि ये भी ये भी आपका माइनस माइनस में ही रहेगा, वन प्लस है तो माइनस आ जाएगा ये m, तो m plus one by m one minus m. ये एंगल और ये जो मैंने एंगल बताया m minus seven by one plus seven m, ये एंगल और ये एंगल बराबर है, लेकिन इसको आप लोगों को लेना पड़ेगा मॉड में। जब मॉड ओपन करेंगे तो क्या होगा, n minus seven by one plus seven m, एक बार इसको प्लस लेंगे एक बार माइनस लेंगे, तो m plus one by one minus m, one minus m. तो ये इसमें क्या करना होगा आपको, एक बार प्लस लेंगे एक बार माइनस लेंगे, ठीक। तो अब हम अगर पॉजिटिव साइन लेते हैं तो हम इससे हमको m की इक्वेशन बनेगी, यानी कि m minus seven by one plus seven m बराबर m plus one by one minus m. इसको हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे। अब मैं इसको डायरेक्ट बता देता हूं आपको, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी जिसका आप निकालेंगे क्या, जिसका आप निकालेंगे रूट्स, तो m आएगा माइनस थ्री, m आएगा वन बाई थ्री, तो माइनस थ्री और वन बाई थ्री आ गया। अगर आप ये नेगेटिव साइन लेते हैं, एक बार आप पॉजिटिव लिया आपने, एक बार नेगेटिव लेंगे, ठीक है, ये पॉजिटिव लिया आप नेगेटिव लेंगे, तो नेगेटिव लेंगे तो आपके पास क्या होगा, इसको सॉल्व करेंगे तो आप देखेंगे एम स्क्वायर आपका माइनस वन आ जाएगा। एम स्क्वायर माइनस वन तो हो ही नहीं सकता, हो सकता है, ये कभी नहीं हो सकता। तो ये चीज जो नेगेटिव वाली है तो आप मत लीजिएगा, लेके दिखा दीजिएगा कि गलत आ रहा है। तो आपका माइनस थ्री और वन बाई थ्री हो गया। अब आप देखिए इक्वेशन कैसे निकलेगी, y माइनस वाई वन बराबर m x minus x one, ठीक। तो y minus y one, y one कितना है इसमें, ये वन टेन से वन माइनस टेन से पास हो रही है, तो माइनस टेन हो गया, तो y प्लस टेन हो गया, ये x माइनस आपका हो गया वन। अच्छा m एक बार लेंगे आप, क्या लेंगे, माइनस थ्री जो यहाँ आया है, और अगली बार m लेंगे आप वन बाई थ्री, अलग अलग लेंगे तो एक बार ऐसी इक्वेशन बनेगी माइनस थ्री लेके, एक बार वन बाई थ्री लेके ऐसी इक्वेशन बनेगी। अब सवाल संख्या है आपका थर्टीन है, इसमें है show that the point three comma minus five lies between the parallel lines. अब दो पैरेलल लाइंस है आपकी, एक पैरेलल लाइन है two x plus three y minus seven बराबर जीरो, और दूसरी पैरेलल लाइन है आपके पास two x plus three y plus twelve बराबर जीरो। तो आपको बताना है थ्री कॉमा माइनस फाइव इनके बीच में आता है। तो हम क्या करते हैं, जब भी अगर हम कहें कि भाई ये एक ही साइड में आता है, इसके दोनों पॉइंट, दो पॉइंट हमारे पास है, वो एक ही साइड में आते हैं, तो ये दोनों पॉइंट को इसमें रखिए, मल्टीप्लाई करिए, जो रिजल्ट आता है वो ग्रेटर देन जीरो है, तो एक ही एक ही साइड में है। अगर ये पॉइंट और ये पॉइंट अलग अलग साइड में आता है तो आप ये दोनों पॉइंट को रखिएगा एक्स और वाई की जगह और मल्टीप्लाई करिए, तो आप देखेंगे लेस देन जीरो हो जाएगा। तो इसके लिए क्या तरतीब निकालना होता है वो ये है कि आप इस लाइन से चेक करेंगे, ये वाली लाइन से चेक करेंगे। अब मैं आपको बताता हूं, अगर मैं x की जगह जीरो रख दूं और y की जगह माइनस फोर रख दूं तो क्या आएगा, two into zero plus three into minus three into minus four plus twelve बराबर जीरो, ठीक है जी। तो क्या zero minus twelve plus twelve बराबर जीरो, तो जीरो बराबर जीरो आ गया, इसका मतलब जीरो और माइनस फोर इस पे लाई करता है। तो ये कॉन्सेप्ट लगाते हैं, अगर इस लाइन के हिसाब से ये दोनों पॉइंट एक ही साइड में हैं तो ये दोनों को हम इसमें रखेंगे और मल्टीप्लाई करेंगे और देखेंगे ग्रेटर देन जीरो आता है कि नहीं आता है। इसका मतलब टू, ये जो लाइन है ये मान लीजिए एल वन है, तो L one into L one यहां पर रखेंगे जीरो माइनस फोर और दूसरी बार रखेंगे हम थ्री माइनस फाइव, दोनों लाइनों में एक बार ये रखेंगे एक बार ये रखेंगे, और वो ग्रेटर देन जीरो आता है तो दोनों दोनों इस लाइन के इसी साइड है, एक ही साइड है। तो क्या करते हैं, इस लाइन को लिखते हैं टू इंटू एक्स, पहले मैं जीरो रख रहा हूँ, two into zero plus three into minus four और माइनस सेवन, और दूसरी बार यही लाइन ले रहा हूं और थ्री और माइनस फाइव रख रहा हूं, तो two into three plus three into minus five minus seven. अब ये क्या आता है, देखिए ये हो गया zero minus four three twelve minus twelve minus nine minus seven, तो माइनस नाइनटीन हो गया। ये ये हो गया आपका सिक्स और six minus seven minus one minus five three fifteen minus one minus fifteen हो गया minus sixteen. Minus minus plus दिख रहा है आपको, ये ग्रेटर देन जीरो हो गया, ठीक है। ग्रेटर देन जीरो से प्रूव हो गया कि ये दोनों जो पॉइंट एक ही साइड है, इसका मतलब थ्री और माइनस फाइव इन दोनों के बीच में है। पहले तो ये क्लियर हो गया आपका, ठीक। अब हमारे पास क्या है, हमको निकालना है लाइनों की equation. Find the equation of the line through three minus five cutting the above lines at an angle of 45 degree. तो अब आप सीधी सी सब बात समझ लीजिए कि आपको x1 y1 मिला हुआ है थ्री और माइनस फाइव, ये तो हो गया। अल्फा आपको दिया हुआ है, ये अल्फा दिया है 45 डिग्री, तो टेन अल्फा कितना हो गया, 45 हो गया वन, तो टेन अल्फा भी आ गया आपका। M चाहिए अब आपको, m, m कहां से मिलेगा, m आप देखिए ये लाइन ये लाइन दोनों पैरेलल है, तो m किसी का भी निकाल लीजिए, जैसे मैं इस लाइन से निकाल लेता हूं, तो two x plus three y, नहीं इससे निकालता हूं क्योंकि ये इसके साथ हमने ये किया तो मैं इसको इसको करके दिखाता हूँ, टू एक्स, क्योंकि दोनों का स्लोप एक ही आना है। Two x plus three y plus twelve बराबर जीरो, हो जाएगा थ्री वाई बराबर minus two x minus twelve, y बराबर minus two x by three minus twelve by three, ये minus two by three slope आ गया, तो एम भी आ गया आपका माइनस टू बाई थ्री। अब तो आपको पता ही है सब कुछ करना है ना, y minus y one x minus x one, यहाँ आएगा m plus minus tan alpha और one minus plus m tan alpha. सारी वैल्यूज आपको बता दी मैंने, यहाँ रखिएगा, सामने सोल्यूशन है, ये इक्वेशन आएगी, ये इक्वेशन आएगी, दो इक्वेशन आएगी आपकी। इसकी जगह m की जगह माइनस टू बाई थ्री और यहाँ पर आपको टेन टेन फोर्टी फाइव की जगह वन रखना है। तो ये सवाल जो हुए इस एक्सरसाइज के, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।